जय माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। शारदीय नवरात्र प्रारंभ होने ही वाली है। तो शारदीय नवरात्रि की या नवरात्रि में प्रथम दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। तो चलिए जानते हैं माता शैलपुत्री का नाम शैलपुत्री क्यों पड़ा और माता शैलपुत्री से जुड़ी कथा। कहते हैं कि नवरात्रि के पूरे नौ दिनों तक माँ के नौ अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है। माना जाता है कि जो लोग अपने घरों में पूरे नौ दिनों तक माँ की आराधना करते हैं, माता का आशीर्वाद उन पर और उनके परिवार पर हमेशा बना रहता है। बहुत से लोग नवरात्रि का व्रत भी रखते हैं, लेकिन जो लोग व्रत नहीं रख पाते, कर पाते, सिर्फ अगर कथा भी सुनते हैं और रोज़ कथा पढ़ लेते हैं तो भी उनके भाग्य खुल जाते हैं। तो चलिए जानते हैं माता शैलपुत्री की कथा। शैलपुत्री देवी दुर्गा के नौ रूपों में पहले स्वरूप में जानी जाती हैं। यही नौ दुर्गाओं में प्रथम दुर्गा हैं। पर्वतराज हिमालय के घर पुत्री के रूप में उत्पन्न होने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा। नवरात्र पूजन में प्रथम दिवस इन्हीं की पूजा और उपासना की जाती है। इस प्रथम दिन की उपासना में योगी अपने मन को भूला को मूलाधार चक्र में स्थित करते हैं। यहीं से उनकी योग साधना का आरंभ होता है। एक बार प्रजापति दक्ष ने एक बहुत बड़ा यज्ञ किया। इसमें उन्होंने सारे देवताओं को अपना अपना यज्ञ भाग प्राप्त करने के लिए निमंत्रित किया, किंतु शंकर जी को उन्होंने इस यज्ञ में निमंत्रित नहीं किया। सती ने जब सुना कि उनके पिता एक विशाल, अत्यंत विशाल यज्ञ का अनुष्ठान कर रहे हैं, तब वहां जाने के लिए उनका मन विकल हो उठा। अपनी यह इच्छा उन्होंने शंकर जी को बताई। सारी बातों पर विचार करने के बाद उन्होंने कहा कि प्रजापति दक्ष किसी कारणवश हमसे रुष्ट हैं, अपने यज्ञ में उन्होंने हमें नहीं बुलाया है। अपने यज्ञ में उन्होंने सारे देवताओं को निमंत्रित किया है और इसके लिए उन्हें यज्ञ का भाग भी समर्पित किया है, किंतु हमें जब नहीं बुलाया है और हमें कोई सूचना तक नहीं है, तो ऐसी स्थिति में हमें वहाँ नहीं जाना चाहिए और तुम्हारा भी वहाँ जाना किसी प्रकार से भी श्रेयस्कर नहीं होगा। शंकर जी के इस उपदेश का सती ने प्रबोध नहीं हुआ और पिता का यज्ञ देखने और वहाँ जाकर माता और बहनों से मिलने की उनकी व्यग्रता किसी प्रकार भी कम न हो सकी। उनका प्रबल आग्रह देखकर भगवान शंकर जी ने उन्हें वहाँ जाने की अनुमति दे दी।
सती ने पिता के घर पहुंचकर देखा कि कोई भी उनसे आदर और प्रेम के साथ बातचीत नहीं कर रहा है। सारे लोग मुंह फेरे हुए हैं। केवल उनकी माता ने स्नेह से उन्हें गले लगाया। बहनों की बातों में व्यंग और उपहास के भाव भरे हुए थे। परिजनों के इस व्यवहार से उनके मन में बहुत क्लेश पहुंचा। उन्होंने यह भी देखा कि वहां चतुर्दिक भगवान शंकर जी के प्रति तिरस्कार का भाव भरा हुआ है। दक्ष ने उनके प्रति कुछ अपमानजनक वचन भी कहे। यह सब देखकर सती का हृदय क्षोभ और ग्लानि और क्रोध से संतप्त हो उठा। उन्होंने सोचा कि भगवान शंकर की बात न मानकर और यहाँ आकर उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी है और अपने पति भगवान शंकर के इस अपमान को वह न सह सके और उन्होंने अपने उस रूप को तत्क्षण वहीं पर योगा अग्नि में द्वारा जलाकर भस्म कर दिया। वज्रपात के समान इस दारुण दुखद घटना को सुनकर शंकर जी ने क्रोध होकर अपने गणों को भेजकर यज्ञ के दक्ष के उस यज्ञ को पूर्णतः विध्वंस करा दिया। सती ने योगाग्नि द्वारा अपने शरीर को भस्म कर अगले जन्म में शैलराज हिमालय के यहाँ पुत्री के रूप में जन्म लिया। शैलराज हिमालय के यहाँ जन्म लेने के कारण ही इस बार वे शैलपुत्री के नाम से विख्यात हुईं। पार्वती हेमवती भी उन्हीं का नाम है। उपनिषद की एक कथा के अनुसार इन्हीं ने हेमवती स्वरूप से देवताओं का गर्भभंजन किया था। माँ शैलपुत्री का वास काशी नगरी वाराणसी में माना जाता है। वहाँ शैलपुत्री का एक बेहद प्राचीन मंदिर है, जिसके बारे में मान्यता है कि यहाँ माँ शैलपुत्री के सिर्फ दर्शन करने से ही भक्तजनों की मुरादें पूरी हो जाती है। कहा तो यह भी जाता है कि नवरात्र के पहले दिन यानी प्रतिपदा को जो भी व्यक्ति भक्त माँ शैलपुत्री के दर्शन करता है, उनके सारे वैवाहिक जीवन के कष्ट दूर हो जाते हैं। चूँकि माँ शैलपुत्री का वाहन वृषभ है, इसीलिए इन्हें वृषारूढ़ा भी कहा जाता है। इनके बाएं हाथ में कमल और दाएं हाथ में त्रिशूल रहता है। जय माता दी।